हेलो फ्रेंड्स मैं उनितीश मैं आया हूँ जाकू टेंपल जो की उपर अन्मान जी मुर्ती यह बहुत बड़ी इदर यह रस्ता गया हुआ है सामने से और यह अपनी इको इको बुक करी है अपनी गाड़ी इनोमा तो नहीं जा सकती रस्ता भी बहुत पतला है तो इसलिए ह हमने यह इको करी है तो इसमें फैमिली में सब कोई चले जाएंगी इसमें बैठके रस्ता पतला है तो गाड़ी भी छोटी तो इसलिए निकल जाएगी जल्दी तो चलो चलते हैं दिखाता हूं उपर क्या सीन है फ्रेंड्स हम लोग पहुंच चुके हैं जाकू टेंपल श हम लोग उपर पहुंच चुके हैं यह आपे बच्चों का चोटा सा और यह हनमान जी की मूर्थी बहुत उची मूर्थी है यहां पे मंदिर है यहां पे हनमान जी का यहां पे जूते नहीं पहन सकते और यह है जी मूर्थी बहुत सुंदर लग रही यह आपने उटके हैं यहां पे जी मूर्थी यहां पे जी मूर्थी Samo Darshan Karchu के है Leute मंदिर में अनमान जी का मंदिर है बहुत इसनदर है और काफी प्राची ने अंदर एक फोटो लगी थी इसके जो कि अगस्त 1837 में ली गई थी बहुत पुरानी फोटो है जो इस टाइम सिर्फ यही बिल्डिंग थी यही बस यह बना हुआ है यह और कुछ भी नहीं था और यह अनमान जी का जो मुर्ती है बहुत ही उंची है यह दूर से दिखती है और इदर शिमला है इस साइड यहां बिल्डिंग देख रहे हैं यहां पे बेड़ो के पीछे पूरा शिमला है उदर माल रोड है वहां से हम लोग इस मुर्ती को देख रहे थे हम लोग जो कि यहां तक आने में काफी टाइम लग गया काफी हाइट पर है तो व्यू भी बहुत अच्छा है आपको उस साइड से भी व्यू दिखाता हम जो कि यह सारा हिमाल है माउंटेन पूरा दिख रहा है में मां से बरब भी दिखरी है यहां से दूर दूर तक पूरी जो रेंज माउंटेन की हमाले की वह पतानी कैमरे में कितनी capture हो पार ही यह नहीं लेकिन जो मैं देख सकता हूँ वो बिल्कुल ही क्लियर दिख रही है दूर तक ये देखो ये वाइट वाइट जो थोड़ा थोड़ा दिखरा है उपर ये माउंटेन के उपर ये पूरी पूरी बरफ से ठकी होई है वो और व्यू भी बहुत सुन्दर है काफी हाइट पे मंदिर है इसलिए काफी सुन्दर व्यू है और यहाँ पे आप अपनी गाड़ी से भी आ सकते हो लेकिन छोटी गाड़ी होनी चाहिए बड़ी गाड़ी तो नहीं आ सकती है तो हम लोग नीचे ही गाड़ी खड़ी करके ऊपर छोटी गाड़ी में आए हैं और बहुत ही चढ़ाई स्टीप थ इसकी तो आ गए उसके बाद थोड़ा सा पैदल चलना होता है पांच मिनिट मंदिर तक आने के लिए और पहुंच गए हम लोग उपर और काफी अच्छा लगा यहां पर आके तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक यू